오늘 초막절 대회 끝나는 하나님께서 늦은 성령을 약속하신 그러한 귀한 절기입니다.
आज झोपड़ियों के पर्व का अंतिम दिन है, जब परमेश्वर ने पिछली वर्षा के पवित्र आत्मा की प्रतिज्ञा की थी।
해마다 우리가 초막절 끝날 절기를 지키면서 받은 그 성령으로 우리가 무엇을 할까 생각들이 많은 가운데 있습니다.
हर साल जब हम इस पर्व को मनाते हैं तो हम में से कई लोग सोचते हैं, हमें पवित्र आत्मा के साथ क्या करना चाहिए।
그래서 오늘 마태복음 25장을 열어서 초대교회 성도들은 성령을 받고 무엇을 했는가를 한번 교훈으로 삼아서 오늘날 우리에게 성령을 허락하실 때 우리가 무엇을 해야 할까를 한번 생각해보는 시간을 가져보겠습니다.
आइए हम मत्ती अध्याय 25 खोलें और पता करें कि पवित्र आत्मा प्राप्त करने के बाद प्रथम चर्च के संतों ने क्या किया और आज जब हम पवित्र आत्मा प्राप्त करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए।
마태복음 25장 14절의 말씀 함께 보겠습니다.
आइए हम मत्ती अध्याय 25 आयत 14 देखें। अध्याय 25 आयत 14 में यीशु ने कहा, क्योंकि यह उस मनुष्य की सी दशा है जिसने परदेश जाते समय अपने दासों को बुलाकर अपनी संपत्ति उनको सौंप दी।
25장 14절의 말씀 보시면 또 어떤 사람이 타국에 갈때 그 종들을 불러 자기 소유를 맡긴 것 같더니 각각 그 재능대로 하나에게는 금 다섯 달란트를 하나에게는 두 달란트를 하나에게는 한 달란트를 주고 떠났더니 다섯 달란트 받은 자는 바로 가서 그것으로 장사하고 또 다섯 달란트를 남기고 두 달란트 받은 자도 그같이 하여 두 달란트를 남겼으니 한 달란트 받은 자는 가서 땅을 파고 그 주인의 돈을 감추어 두었더니 오랜 후에 그 종들의 주인이 돌아와 저희와 회개할세 다섯 달란트 받았던 자는 다섯 달란트를 더 가지고 와서 가로되 주여 내게 다섯 달란트를 주셨는데 보소서 내가 또 다섯 달란트를 남겼나이다.
उसने एक को पांच तोड़े, दूसरे को दो और तीसरे को एक, अर्थात हर एक को उसकी सामर्थ्य के अनुसार दिया और तब परदेश चला गया। तब जिसको पांच तोड़े मिले थे उसने तुरंत जाकर उनसे लेन देन किया और पांच तोड़े और कमाए। इसी रीति से जिसको दो मिले थे उसने भी दो और कमाए। परंतु जिसको एक मिला था उसने जाकर मिट्टी खोदी और अपने स्वामी के रुपए छिपा दिए। बहुत दिनों के बाद उन दासों का स्वामी आकर उनसे लेखा लेने लगा। जिसको पांच तोड़े मिले थे उसने पांच तोड़े और लाकर कहा, हे स्वामी, तूने मुझे पांच तोड़े सौंपे थे, देख मैंने पांच तोड़े और कमाए हैं।
그 주인이 이르되 잘하였도다. 착하고 충성된 종아 내가 작은 일에 충성하였음에 내가 많은 것으로 네게 맡기리니 내 주인의 즐거움에 참여할지어다 하고 두 달란트 받았던 자도 와서 가로되 주여 내게 두 달란트를 주셨는데 보소서 내가 또 두 달란트를 남겼나이다.
उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनंद में सहभागी हो। और जिसको दो तोड़े मिले थे उसने भी आकर कहा, हे स्वामी, तूने मुझे दो तोड़े सौंपे थे, देख मैंने दो तोड़े और कमाए।
그 주인이 이르되 잘하였도다.
उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनंद में सहभागी हो।
착하고 충성된 종아 내가 작은 일에 충성하였음에 내가 많은 것으로 네게 맡기리니 내 주인의 즐거움에 참여할지어다. 한 달란트 받았던 자도 와서 가로되 주여 당신은 굳은 사람이라 심지 않은 데서 거두고 해치지 않은 데서 모으는 줄을 내가 알았으므로 두려워하여 나가 당신의 달란트를 땅에 감추어 두었나이다.
तब जिसको एक तोड़ा मिला था उसने आकर कहा, हे स्वामी, मैं तुझे जानता था कि तू कठोर मनुष्य है, तू जहां कहीं नहीं बोता वहां काटता है और जहां नहीं छींटता वहां से बटोरता है, इसलिए मैं डर गया और जाकर तेरा तोड़ा मिट्टी में छिपा दिया।
보소서 당신의 것을 받으셨나이다.
देख जो तेरा है वह यह है। उसके स्वामी ने उसे उत्तर दिया, हे दुष्ट और आलसी दास, जब तू यह जानता था कि जहां मैंने नहीं बोया वहां से काटता हूं और जहां मैंने नहीं छींटा वहां से बटोरता हूं, तो तुझे चाहिए था कि मेरा रुपया सराफों को दे देता तब मैं आकर अपना धन ब्याज समेत ले लेता।
그 주인이 대답하여 가로되 악하고 게으른 종아 너는 심지 않은 데서 거두고 해치지 않은 데서 모으는 줄을 내가 알았더니 그러면 내가 마땅히 내 돈을 취리하는 자들에게나 두었다가 나로 돌아와 내 본전과 실리를 받게 할 것이니라 하고 그에게서 그 한 달란트를 빼앗아 열 달란트 가진 자에게 주어라.
इसलिए वह तोड़ा उससे ले लो और जिसके पास दस तोड़े हैं उसको दे दो, क्योंकि जिस किसी के पास है उसे और दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा, परंतु जिसके पास नहीं है उससे वह भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा।
무릇 있는 자는 받아 풍족하게 되고 없는 자는 그 있는 것까지 빼앗기리니 이 무익한 종을 바깥 어두운 데로 내어 쫓아라.
और इस निकम्मे दास को बाहर के अंधेरे में डाल दो, जहाँ रोना और दांत पीसना होगा।
거기서 슬피 울며 이를 갈미 있으리라 하니라. 마태복음 25장에 주신 달란트의 비유는 우리에게 굉장히 많은 것을 가르쳐주고 있습니다.
मत्ती अध्याय 25 में दिया गया तोड़ों का दृष्टांत हमें बहुत सी बातें सिखाता है।
하나님께서 우리에게 복음사명 달란트를 맡기고 그것으로 장사하라 그랬습니다.
परमेश्वर ने हमें सुसमाचार का मिशन अर्थात तोड़ों को सौंपा ताकि हम इसके साथ काम कर सके।
다시 말해서 전도를 하라는 의미겠죠.
दूसरे शब्दों में हमें प्रचार करना चाहिए।
주인이 돌아와서 종들이 어떻게 일을 했는가 하고 일한 그 결과를 확인을 했습니다.
जब स्वामी लौटा तो उसने सेवकों के काम के परिणामों की जांच की।
다섯 달란트 받은 사람은 다섯 달란트를 더 가지고 와서 열 달란트를 주인에게 돌려드렸습니다.
जिसने पांच तोड़े प्राप्त किए थे वह पांच तोड़े और लाया और स्वामी को कुल दस तोड़े लौटा दिए। यह देखकर स्वामी ने कहा, धन्य।
주인이 그것을 보고 참으로 잘했다고 칭찬하셨습니다. 네가 작은 일에 이렇게 충성한 것을 보니 앞으로 더 큰 일을 허락할 것이다.
छोटी बातों में तुम्हारी विश्वास योग्यता को देखकर मैं तुम्हें महान वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा।
두 달란트 받았던 자도 와서 주여 저는 두 달란트를 더 남겼습니다.
जिसने दो तोड़े प्राप्त किए थे उसने कहा, हे प्रभु, मैंने दो और तोड़े प्राप्त किए हैं, चाहे कितनी भी राशि क्यों ना हो।
그 액수의 많고 적음을 떠나서 그만큼 수고하고 노력한 것을 이제 보시고 너도 참 지극히 작은 일에 충성하였으니 많은 것으로 내가 너에게 맡길 것이다.
स्वामी ने प्रयास को देखकर कहा, तुम भी थोड़े में विश्वास योग्य रहे, इसलिए मैं तुम्हें बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा।
근데 한 달란트 받은 사람은 그것을 땅을 파고 감추어 두었더라 했습니다.
लेकिन जिसे एक तोड़ा मिला था उसने जमीन में एक गड्ढा खोदा और उसे छिपा दिया।
우리가 하나님께 받은 것이 무엇입니까?
हमें परमेश्वर से क्या मिला है? क्या यह सुसमाचार नहीं है?
복음 아니겠습니까?
क्या होगा यदि हमने सुसमाचार को छिपाया है?
그 복음을 그냥 묻어두고 한 번도 밖으로 드러낸 적이 없고 누구에게 전해본 적도 없이 감추어 두게 된다면 예수님께서 다시 오셔서 뭐라고 말씀하시는지를 한번 잘 보셔야 되겠습니다.
दूसरे शब्दों में, यदि हमने कभी किसी को सुसमाचार का प्रचार नहीं किया है तो क्या होगा? हमें इस पर ध्यान देना चाहिए कि स्वामी ने क्या कहा।
이건 하나님께서 악하다 했습니다.
परमेश्वर ने इसे दुष्ट कहा।
그 귀한 것을 받았으면 다른 사람에게도 얼마든지 이건 전해줘야 되는 의무가 있다는 것이죠.
अगर हमें कोई कीमती चीज मिलती है तो हमें उसे दूसरों के साथ बांटना चाहिए।
그러나 그리 하지 못했을 때 성경의 어떤 비유 속에 나오는 내용은 너가 차라리 은행에 넣어두었더라면 그것으로 본전과 그 이자까지 더 많이 남길 수 있지 않았겠느냐.
लेकिन जब दास ऐसा करने में विफल रहा तो उससे कहा गया, तो तुम्हें तोड़े को सराफों के पास रखना चाहिए था। तब क्या मैं इसे ब्याज सहित वापस नहीं ले लेता?
그런데 왜 땅 속에 묻어두었느냐.
तुमने उसे जमीन में क्यों गाड़ा?
이렇게 해서 그 종은 결국 바깥 어두운 데 내어 쫓김을 받았다는 마태복음 25장에 예수님께서 이 비유를 왜 우리에게 하셨을까를 잘 한번 생각해 볼 필요가 있겠습니다.
परिणाम स्वरूप दास को बाहर अंधेरे में डाल दिया गया। इसलिए हमें यह समझना चाहिए कि यीशु ने हमें मत्ती अध्याय 25 में यह दृष्टांत क्यों दिया।
이 땅에 올리고 가시기 전에 이제까지 아버지께로부터 듣고 받은 이 모든 내용을 들어보지 못한 사람들에게 전해주는 역할이 우리가 해야 될 역할이라고 그렇게 말씀을 주셨습니다.
स्वर्ग जाने से पहले यीशु ने हमें सिखाया कि हमारा कर्तव्य है कि हमने पिता से जो कुछ प्राप्त किया है उसे दूसरों तक पहुंचाए।
쉽게 말하면 예수님께서 하늘로 올리우실 때 제자들에게 복음 전할 부탁을 상고하셨습니다.
सीधे शब्दों में कहे तो उन्होंने अपने चेलों को सुसमाचार का प्रचार करने का काम सौंपा।
사마리아 땅 끝까지 내 증인이 되어달라는 말씀도 주셨고 모든 족속에게 가서 아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례를 주고 모든 것을 가르치고 지키게 하라.
उन्होंने कहा, सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह बनो और तुम जाओ सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी है मानना सिखाओ।
이런 또 당부의 말씀도 남기시고 하늘로 올리셨습니다. 한 달란트 받은 사람은 아무것도 하지를 않았습니다.
जिसे एक तोड़ा मिला था, उसने कुछ नहीं किया। यदि उसके पास विश्वास की आंखें होती तो वह मार्ग देखता, लेकिन उसका हृदय संदेह और झिझक से भरा था।
믿음의 눈을 가졌더라고 한다면 반드시 길이 있을 것인데 망설이는 마음, 의심하는 마음, 내가 과연 이거 한다고 뭔가 될까?
जो यह सोचते हुए डगमगाते हैं, यदि मैं इसे करूं तो क्या इससे कुछ होगा?
라고 주저하는 마음을 가진 사람 눈에는 항상 장애물만 보여요.
वे बाधाओं को देखते हैं।
이것도 장애물이고 저것도 장애물이고 뭔가 것이 다 장애물처럼 보입니다만 하나님께서 전하라고 하셨을 때는 그런 모든 장애물도 다 제거시켜 주시겠다는 이와 같은 뜻이 그 속에 내포되어 있지 않습니까?
ऐसे लोगों को हर चीज बाधा ही नजर आती है। लेकिन जब परमेश्वर हमें प्रचार करने की आज्ञा देते हैं तो क्या वह हमारे आसपास की सभी बाधाओं को दूर नहीं करेंगे? क्योंकि परमेश्वर आज सिय्योन में अपनी संतानों को पिछली वर्षा का पवित्र आत्मा प्रदान करते हैं, इसलिए हमें उस दास के समान रवैया नहीं रखना चाहिए जिसने एक तोड़ा प्राप्त किया था।
오늘 무전기 성령을 하나님께서 우리 시온의 자녀들에게 허락해 주신다. 우리는 한 달란트 받은 사람과 같은 이런 태도나 이런 어떤 내용이 절대 나와서는 안 되겠습니다. 누누이 말씀을 드립니다만 믿음의 눈을 가진 사람, 그 앞에는 태산이 그 앞을 막고 있다 하더라도 길이 보입니다.
जैसा कि मैंने आपको बार-बार बताया है, जिनके पास विश्वास की आंखें हैं वे मार्ग देख सकते हैं, फिर भले ही कोई बड़ा पर्वत उनका मार्ग अवरुद्ध क्यों ना कर रहा हो, वे बस इसके माध्यम से सुरंग बनाते हैं, है ना?
거기에 구멍을 뚫으면 되죠. 안 그렇습니까? 믿음의 눈은 바로 그런 것을 가르쳐주고 있습니다.
विश्वास की आंखें हमें यही सिखाती है।
다섯 달란트 받은 자, 두 달란트 받은 자의 눈에는 언제나 그런 길이 보였지만 한 달란트 받은 사람은 왜 땅속에 묻었을까?
जिन दासों को पांच तोड़े और दो तोड़े मिले थे, वे एक मार्ग देख सकते थे। जिसे एक तोड़ा मिला था, उसने उसे भूमि में क्यों गाड़ दिया?
그의 눈에는 모든 것이 장애물로만 보였던 것입니다.
ऐसा इसलिए था क्योंकि उसकी नजर में सब कुछ एक बाधा के रूप में दिखाई देता था।
내가 어떻게 하려고 저 사람에게 복음을 전하면 나를 이상하다고 생각지 않을까?
मैं ये कैसे कर सकता हूं? यदि मैं उसे सुसमाचार सुनाऊं तो क्या वह मुझे एक अजीब व्यक्ति नहीं समझेगा?
등등의 수만 가지의 이런 장애 요소가 항상 그 마음의 장벽을 이와 같이 쌓고 있기 때문에 이스라엘 민족들의 3,500년 전 역사를 보더라도 가나안의 정탐하고 오라고 또 모두 다 12명의 정탐꾼을 보냈는데 두 사람이 바라본
ये सभी बाधाएं उसके मन में अवरोध पैदा करती है। लगभग 3500 साल पहले जब 12 भेदियों ने कनान का भेद लिया तो दो भेदियों द्वारा देखे गए कनान और अन्य 10 भेदियों द्वारा देखे गए कनान के बीच एक स्पष्ट अंतर था।
그 가나안과 10명의 정탐꾼이 바라본 가나안은 확연히 차이가 있었습니다. 똑같은 그 환경을 그들이 같이 보았는데 여호수아나 갈렙의 눈에는 그 모든 것이 다 하나님께서 주시는 정말 젖과 꿀이 흐르는 그런 땅으로 여겨지지만 나머지 10명의 정탐꾼들의 눈에는 그것이 전부 장애물로 보였습니다.
भले ही उन्होंने एक ही वातावरण को देखा, लेकिन यहोशू और कालेब की आंखों में यह दूध और मधु की धारा बहने वाले देश के रूप में दिखाई दिया, जबकि 10 भेदियों की आंखों में सब कुछ बाधाओं की तरह लग रहा था।
पवित्र आत्मा प्राप्त करने वालों की दृष्टि में बाधाएँ मौजूद नहीं हो सकती।
성령을 받는 사람들의 눈에는 절대 이런 장애물이 존재할 수가 없습니다.
चूँकि परमेश्वर उन्हें विश्वास की आँखें देते हैं, इसलिए वे एक मार्ग देख सकते हैं।
믿음의 그 눈을 하나님께서 허락하시기 때문에 언제나 길이 보입니다. 2000년 전 사도들과 초대교회 성도들의 역사를 바라보면 날마다 모여서 하나님의 말씀을 전파하기를 힘썼더라.
जब हम 2000 साल पहले के प्रथम चर्च के इतिहास को देखते हैं तो यह लिखा है, वे हर दिन एक साथ मिलते रहे और परमेश्वर के वचन का प्रचार करते रहे।
또 하나님의 말씀을 사모하는 자들이 하루에 5천 명이나 되었더라.
परमेश्वर के वचन से प्रेम करने वालों की संख्या एक दिन में बढ़कर लगभग पांच हजार हो गई।
3천 명이나 침례를 받았더라.
करीब तीन हजार लोगों ने बपतिस्मा लिया।
날마다 그 제자의 수가 늘어나더라.
चेलों की संख्या प्रतिदिन बढ़ती गई। प्रेरितों की पुस्तक सुसमाचार प्रचार की पुस्तक है।
사도행전은 전도행전입니다. 사도들의 어떤 전도하는 그 상황을 사도행전에 전부 이렇게 기록하셨는데 오순절 이름이 성령을 받고도 이런 어떤 놀라운 역사들이 곳곳에서 벌어졌는데 오늘날 늦은 빛 성령의 역사는 오순절 이름이 성령의 빛을 7배나 더 강렬한 빛이라고 했습니다.
प्रेरितों की पुस्तक में प्रेरितों का प्रचार दर्ज है। पेंतिकुस के दिन पर पहली वर्षा का पवित्र आत्मा प्राप्त करने के बाद उल्लेखनीय घटनाएँ हुई। इसके अलावा पिछली वर्षा के पवित्र आत्मा की ज्योति को सात गुना तेज कहा गया है।
사마리아 땅끝까지 전도되는데 초대교회보다도 더 신속하고 더 강렬하고 더 엄청난 능력과 위력을 발휘하게 될 것입니다.
यह प्रथम चर्च की तुलना में कहीं अधिक शक्ति के साथ सुसमाचार का प्रचार अधिक शीघ्रता से करने में मदद करेगा।
그 능력과 그 위력을 느끼지 못하는 사람들이 땅에 달란트를 감추어 놓은 사람들, 감추어 놓은 사람들의 그 눈에는 결단코 하나님의 기적의 세계가 보이지 아니하고 경험할 수가 없는 겁니다.
जो लोग उस सामर्थ्य को महसूस नहीं करते हैं, उन्होंने तोड़ों को मिट्टी में गाड़ दिया है। जिन्होंने जमीन में तोड़ों को छिपाया है, वे कभी भी परमेश्वर के चमत्कारों का अनुभव नहीं करेंगे। परमेश्वर ने यहोशू और कालेब को यरीहो के पतन का गवाह बनने दिया, लेकिन अन्य दस भेदियों के बारे में क्या?
여호수아 갈렙의 눈에는 여리고가 무너지는 그 놀라운 광경을 하나님께서 보게 해주셨지만 열 명의 정탐꾼들은 어찌 됐습니까?
वे इसे नहीं देख सके और वे जंगल में नष्ट हो गए।
하나도 바라볼 수가 없었고 그들은 다 광야에서 멸망을 당했습니다. 오늘 저와 여러분들은 이 초막절을 통해서 늦은 빛 성령을 받는 것만 우리가 생각할 것이 아니고 이 성령을 통해서 하나님의 일을 우리가 어떻게 할 것인가.
आज झोपड़ियों के पर्व के माध्यम से हमें सोचना चाहिए, हमें इस पवित्र आत्मा के द्वारा परमेश्वर का कार्य कैसे करना चाहिए।
나는 다섯 달란트 받아야지.
केवल पांच तोड़ों को प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय हमें विचार करना चाहिए कि उन्हें प्राप्त करने के बाद क्या करना है।
받는 것에만 집중할 것이 아니라 받고서 그 이후에 어떻게 할 것인가를 생각해 봐야 되겠습니다. 그래서 참으로 잘한 신실로 착하고 충성된 종아, 이런 증거를 받아야 되죠.
इस प्रकार हमें परमेश्वर से प्रशंसा प्राप्त करनी चाहिए। धन्य है अच्छे और विश्वासयोग्य दास।
이 늦은 빛 성령에는 믿음의 성령도 있죠.
पिछली वर्षा के पवित्र आत्मा में विश्वास, बुद्धि और ज्ञान का पवित्र आत्मा भी है।
또 지혜의 성령도 있습니다. 또 지식의 성령도 있습니다. 믿음의 성령 받은 한다면 우리 눈도 달라져야 되겠습니다.
यदि हमने विश्वास का पवित्र आत्मा प्राप्त किया है तो हमारी आंखें बदलनी चाहिए।
모든 것이 다 길이 있어야지 장애물만 보여서는 안 되겠습니다.
हमें हर स्थिति में एक मार्ग देखना चाहिए, बाधाओं को नहीं।
저 사람은 이러니까 안 될 것이고 안 되는 것을 자꾸 바라보는 사람은 결국 의심의 눈을 갖고 있고 망설임의 눈을 가지고 있는 사람입니다.
जो लोग इस बात पर ध्यान केंद्रित करते हैं कि चीजें क्यों काम नहीं करती, उनके पास संदेह और झिझक की आंखें हैं। जिन लोगों के पास पवित्र आत्मा द्वारा दी गई विश्वास की आंखें हैं, वे हमेशा मार्ग देखते हैं।
성령으로 말미암아 이루어지는 믿음의 눈을 가진 사람들은 항상 언제나 길을
एक दिन एक जूता कंपनी ने दो कर्मचारियों को अफ्रीका भेजा।
옛날 그 어떤 신발 회사에서 아프리카로 두 직원을 보냈습니다.
그 아프리카 사람들이 거의 맨발로 다니는 사람들이 많았던 시절이었던 것 같습니다.
यह एक ऐसा समय था जब कई अफ्रीकी नंगे पैर घूमते थे।
그래서 두 직원을 보내면서 우리가 그 아프리카에서 신발을 팔게 된다면 팔릴 수 있을까?
कंपनी के प्रेसिडेंट ने उन्हें जाँच करने के लिए कहा, क्या हमारे लिए अफ्रीका में जूते बेचना संभव होगा?
조사를 이제 시켰습니다. 두 사람이 현지 조사를 하고 돌아왔습니다.
दोनों कर्मचारी जगह की जाँच करने के बाद लौट आए।
한 사람은 그 사장에게 보고하기를 아프리카 거기는 우리가 신발 팔 곳이 아니다.
कर्मचारियों में से एक ने बताया, अफ्रीका हमारे लिए जूते बेचने की जगह नहीं है।
아무도 신발을 신지 않고 맨발로 다니는데 어떻게 그런 상황에 신발을 팔 수 있겠습니까?
जब सभी नंगे पांव चलते हैं और कोई जूते नहीं पहनता तो हम जूते कैसे बेच सकते हैं?
다른 한 사람은 생각이 달랐어요.
दूसरे व्यक्ति ने अलग तरह से सोचा, नहीं, क्योंकि हर कोई नंगे पैर चलता है, इसलिए अगर हम उन लोगों को जूते पहना सके तो कंपनी को बहुत फायदा होगा।
아니 그렇지 않습니다. 전부 맨발로 다니기 때문에 저 사람들에게 신발을 신기게 된다면 회사에 엄청난 도움이 될 것입니다. 한 사람은 아예 팔 수 없다라고 하고 한 사람은 무궁무진한 그런 세계라고 이렇게 다른 보고를 했습니다.
एक ने कहा, यह असंभव है, जबकि दूसरे ने कहा, यह असीमित अवसरों की दुनिया है।
그래서 그 사장이 굉장히 전망이 있다라고 하는 그 사람을 택해서 총책임자로 이제 아프리카 쪽에 신발을 판매하도록 했습니다.
इसलिए प्रेसिडेंट ने उस व्यक्ति को चुना जिसने बड़ी संभावना देखी और उसे जनरल मैनेजर के रूप में नियुक्त किया।
근데 운동화를 팔려고 하니까
हालाँकि जब उसने स्नीकर्स बेचने की कोशिश की तो कोई खरीदार नहीं था, क्योंकि जूते बहुत महँगे थे।
팔려고 하는 사람들이 아무도 없습니다. 전부 이제 고가의 신발이기 때문에. 그래서 그 사장에게 얘기했습니다.
उसने प्रेसिडेंट से कहा,
내가 아프리카의 국민들에게 다 신발을 다 신길 테니까 1년간만 내게 무조건 원하는 대로 회사에서 아주 적극적인 지원을 해달라 말이죠.
मैं यह सुनिश्चित करूँगा कि अफ्रीका का प्रत्येक व्यक्ति जूते पहने, इसलिए केवल एक वर्ष के लिए कृपया मुझे बिना शर्त सहायता प्रदान कीजिए।
그래서 사장이 약속을 했습니다.
प्रेसिडेंट सहमत हुए।
그래서 이 사람은 이제 만나는 모든 아프리카 사람들마다 공짜로 운동화 신발을 다 신겼습니다.
परिणाम स्वरूप उसने प्रत्येक अफ्रीकी व्यक्ति को जिससे वह मिला मुफ्त स्नीकर्स प्रदान किए।
무료로 받아서 신발을 신어보니까 맨발로 다니는 것보다 훨씬 편하거든요.
अच्छे गद्दे के कारण उन्हें नंगे पैर चलने की तुलना में इसे अधिक आरामदायक पाया।
쿠션도 좋고. 그렇게 1년 정도 지나고 나니까 신발이 좀 헤어지는 사람도 있고 또 낡은 사람도 있고 이렇게 해서 이제 신발을 바꿔야 되는 어떤 시간이 왔습니다.
लगभग एक साल बाद उनके जूते खराब होने लगे, इसलिए उन्हें अपने जूते बदलने पड़े।
그 이제는 운동화를 안 신고 맨발로 다닐 수가 없는 것입니다.
वे अब नंगे पैर नहीं चल सकते थे, उन्हें स्नीकर्स की आदत हो गई थी।
운동화에 길이 들어버린 것이죠.
उन्होंने महसूस किया कि स्नीकर्स पहनना कितना सुविधाजनक था।
운동화라는 것이 얼마나 편리한 제품인가를 알게 된 것입니다. 그 이후부터는 이제 사람들이 운동화를 이제 하나씩 둘씩 사신기 시작했다고 합니다.
तब से लोगों ने एक के बाद एक स्नीकर्स खरीदे।
그래서 지금 그 회사는 운동화 입장에서는 아주 세계적인 회사로 도약을 했다고 합니다.
इसलिए वह कंपनी स्नीकर उद्योग में एक वैश्विक नेता बन गई।
한 사람은 현실의 현상에만 걱정했다는 것이고 다른 사람은 길이 이제 보였던 것이죠.
एक व्यक्ति ने केवल वर्तमान स्थिति पर ध्यान केंद्रित किया, जबकि दूसरे व्यक्ति ने मार्ग देखा।
우리 복음도 그렇습니다.
हमारा सुसमाचार भी वैसा ही है।
우리 하나님께서 하시는 복음 아니겠습니까?
क्या यह वह सुसमाचार नहीं है जिसे परमेश्वर करते हैं?
이 복음이 어디까지 뻗친다고요?
यह सुसमाचार कितनी दूर तक पहुँचता है?
사마리아 땅 끝까지 모든 민족들에게 다 전해진다라고
इसे सामरिया में पृथ्वी की छोर तक सभी जातियों में प्रचार किया जाना है।
모슬렘 국가에는 어떻게 전해지지?
कुछ लोग सोच सकते हैं, मुस्लिम देशों में या बौद्ध देशों में या हिंदू देशों में इसका प्रचार कैसे किया जाएगा?
또 아니면 불교 국가는 어떻게 전해지지? 힌두교 강성 국가가 많다고 하는데 그런 나라에는 어떻게 전하지?
सभी लोगों, यदि परमेश्वर ने पहले से ही सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक प्रचार करने के लिए सुसमाचार को निर्देशित किया है तो कुछ भी कभी भी उनके वचन में बाधा नहीं डाल सकता है।
하나님께서 사마리아 땅끝까지 다 이미 지목을 해놓으셨으면 그 하나님의 말씀을 막아낼 만한 물리적인 도구나 그런 사람은 절대 존재할 수 없습니다.
क्या परमेश्वर के वचन की शक्ति सभी बाधाओं को दूर नहीं करेगी और आगे बढ़ती नहीं रहेगी?
하나님의 말씀의 위력이 그 모든 장애물들을 다 걷어내가면서 앞으로 앞으로 나아갈 수밖에 없도록 되어 있지 않습니까? 두 사람의 어떤 그 생각과 정신이 이처럼 달랐습니다.
दोनों कर्मचारियों के विचार अलग थे।
여호수아와 갈렙과 그 나머지 열 명의 그 정탐꾼들의 그 생각 역시도 그렇게 달랐습니다.
यहोशू और कालेब और अन्य दस भेदियों के विचार भी अलग थे।
열 명의 정탐꾼들의 생각에는
दस भेदियों ने सोचा कि निवासी मजबूत है और उनके पास शक्तिशाली हथियार और एक महान गढ़ है।
저들은 체격부터 대단히 건장하고 가지고 있는 병력도 대단하고 그들이 또 엄청난 그런 전략적인 요새를 가지고 있고
यह कहकर कि वे टिड्डे की तरह दिखते हैं, जबकि निवासी मनुष्यों के रूप में दिखाई देते थे।
자기들이 메뚜기 같고 그들은 사람 같다라고 얼마나 그 대비되는 어떤 그런 장면들을 얘기를 하고 있습니까?
यह विरोधाभास कितना कठोर था।
그러나 여호수아와 갈렙의 눈에는 그렇게 안 보였습니다.
लेकिन यहोशू और कालेब ने इसे इस तरह नहीं देखा।
저들은 우리의 밥이다.
उन्होंने कहा, वे हमारी रोटी है, वे कितने ही शक्तिशाली क्यों ना हो, क्या परमेश्वर हमारे साथ नहीं है?
아무리 신앙이 크고 대단하다 할지라도 우리에게 하나님이 계시지 않느냐. 우주에서 최고 강력한 우리 하나님이 계신데 우리가 왜 저들을 두려워하느냐.
ब्रह्मांड में सबसे शक्तिशाली परमेश्वर हमारे साथ है, हमें उनसे क्यों डरना चाहिए?
가나안을 허락하신 것은 하나님의 약속이다 말이에요.
परमेश्वर ने कनान का वादा किया था, इसलिए बिल्कुल मत डरो।
그러니까 조금도 두려워하지 말라.
उन्होंने विश्वास के ऐसे शब्दों से लोगों को आश्वस्त किया।
백성들에게 그렇게 진정을 실어줘요.
नंगे पैर चलने वालों को स्नीकर्स प्रदान करने के लिए हमारे पास ज्ञान होना चाहिए।
맨발로 다니는 사람들에게 운동화를 신기는 그러한 지혜가 이제 있어야 되겠습니다. 믿음의 눈을 가졌을 때에는 언제나 이런 길이 이제 열리게 되고 길이 보인다는 것입니다.
जब हमारे पास विश्वास की आंखें होती है तो हमारे सामने एक मार्ग हमेशा खुलता है।
예, 그 길을 갔던 사람들이 승리한 어떤 그 길을 행한 사람들이었습니다.
जिन्होंने उस मार्ग को अपनाया वे विश्वास के विजयी मार्ग पर चले। आज झोपड़ियों के पर्व के अंतिम दिन पर परमेश्वर ने यूहन्ना अध्याय सात आयत सैंतीस में कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए और पिए।
오늘 초막절 대회 끝날에 우리 하나님께서 요한복음 7장 37절에서 누구든지 목마르거든 내게 와서 다 마시라.
उसने यह वचन पवित्र आत्मा के विषय में कहा जिसे उस पर विश्वास करने वाले पाने पर थे।
하나님께서 허락하신 그 생명수는 우리가 받을 성령을 가리킨 것이다. 이렇게 알려주고 계십니다.
फिर जिन लोगों ने पवित्र आत्मा प्राप्त किया है उनके पास ऐसा विश्वास होना चाहिए।
그렇다면 앞으로 하나님께로부터 성령을 받은 사람들은 이런 어떤 믿음을 가져야 됩니다.
हर मार्ग को देखने के लिए हमारे पास विश्वास की आंखें होनी चाहिए।
믿음의 눈을 가져야 모든 길이 보이는데 의심의 눈이나 망설임의 눈을 가지게 될 때는 그 있는 길마저도 어떻게 됩니까?
लेकिन जब हमारे पास संदेह या झिझक की आंखें होती है तो मार्ग का भी क्या होता है?
다 이제 가려지게 됩니다. 보이지 않는 어떤 길이 되어버리고 말죠.
यह छिप जाएगा, हम इसे नहीं देख सकेंगे।
태산이 막혀 있는 것 같고 우리가 도저히 접근할 수 없는 엄청난 장애물이 우리를 가로막고 있는 것처럼 그렇게 느낄 수밖에 없는 것입니다.
हमें ऐसा लगेगा जैसे कोई बड़ा पहाड़ हमारा रास्ता रोक रहा है और एक बाधा जिसे हराया नहीं जा सकता हमें आगे बढ़ने से रोक रही है।
예, 그래서 초대교회 선지자들이 오순절 이력기 성령을 받고 행했던 몇 가지 그 행적을 성경에서 우리 한번 확인해 보도록 하겠습니다.
आइए देखें कि प्रथम चर्च के नबियों ने पेंतिकुस्त के दिन पहली वर्षा का पवित्र आत्मा प्राप्त करने पर क्या किया।
사도행전 2장의 말씀 다 같이 한번 열어보겠습니다.
आइए हम प्रेरितों की पुस्तक अध्याय दो खोलें।
사도행전 2장 4절의 말씀 보시면 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하더라 했습니다.
प्रेरितों अध्याय दो आयत चार में लिखा है, वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी, वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे।
이렇게 이제 성령을 받고 난 이후에 14절의 말씀 보겠습니다.
आयत चौदह में आइए देखें कि पवित्र आत्मा प्राप्त करने के बाद क्या हुआ। तब पतरस उन ग्यारह के साथ खड़ा हुआ और ऊँचे शब्द से कहने लगा, हे यहूदियों और हे यरूशलेम के सब रहने वालों, यह जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो।
베드로가 열한 사도와 같이 같이 서서 소리를 높여 가로되 유대인들과 예루살렘에 사는 모든 사람들아 이 일을 너희도 알게 할 것이니 내 말에 귀를 기울이라.
जैसा तुम समझ रहे हो, ये लोग नशे में नहीं हैं, क्योंकि अभी तो पहर ही दिन चढ़ा है।
해가 제3시니 너희 생각과 같이 이 사람들이 취한 것이 아니라 이는 선지자 요엘로 말씀하신 것이니 이르시되 하나님이 가라사대 말세에 내가 내 영으로 모든 육체에게 부어주리니 너희 자녀들은 예언할 것이요 젊은이들은 환상을 볼 것이고 너희 노년이들은 꿈을 꾸리라.
परंतु यह वह बात है जो योएल भविष्यवक्ता के द्वारा कही गई थी। परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुष्यों पर उंडेलूँगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियाँ भविष्यवाणी करेगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुरनिये स्वप्न देखेंगे, वरन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उंडेलूँगा।
그때 내가 내 영으로 내 남종과 여종에게 부어줄 것이라 하였습니다.
यहाँ वे पवित्र आत्मा से भर गए और जब परमेश्वर ने उन पर पवित्र आत्मा उंडेला, तब उन्होंने परमेश्वर के सुसमाचार का कार्य शुरू किया।
하나님의 그 성령을 이와 같이 부어주시게 됨으로 말미암아서 성령의 충만함을 받고 하나님의 그 복음 일을 시작하는 이 광경을 성경에서는 지금 보여주고 있습니다. 자, 우리 2장 38절의 말씀 보도록 하겠습니다.
आइए अध्याय दो आयत अड़तीस देखें। अध्याय दो आयत अड़तीस में लिखा है, पतरस ने उनसे कहा, मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा ले तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे, क्योंकि यह प्रतिज्ञा तुम और तुम्हारी संतानों और उन सब दूर दूर के लोगों के लिए भी है जिनको प्रभु हमारा परमेश्वर अपने पास बुलाएगा।
2장 38절의 말씀 보시면 베드로가 가로되 너희가 회개하여 예수 그리스도의 이름으로 세례를 받고 즉 침례를 받고 죄 사함을 받으라. 그리하면 성령을 선물로 받으리라. 이 약속은 너희와 너희 자녀와 모든 먼 사람 곧 주 우리 하나님이 얼마든지 부르신 자에게 하신 것이니라 하고 또 여러 말로 확증하여 가로되 너희가 이 패역한 세대에서 구원을 받으라 하니 그 말을 받는 사람들은 세례를 받으니 즉 침례를 받으니 이날의 제자의 수가 3천이나 더하더라 하였습니다.
उसने बहुत और बातों से भी गवाही दे देकर समझाया कि अपने आप को इस टेढ़ी जाति से बचाओ। अतः जिन्होंने उसका वचन ग्रहण किया, उन्होंने बपतिस्मा लिया और उसी दिन तीन हज़ार मनुष्यों के लगभग उनमें मिल गए।
성령을 받고 사도들과 초대교회 성도들은 어떤 일을 했는지를 43절의 말씀 봅니다.
वचन तिरयालीस में आइए देखें कि प्रेरितों और प्रथम चर्च के संतों ने पवित्र आत्मा प्राप्त करने पर क्या किया और सब लोगों पर भय छा गया और बहुत से अद्भुत काम और चिन्ह प्रेरितों के द्वारा प्रकट होते थे और सब विश्वास करने वाले इकट्ठे रहते थे और उनकी सब वस्तुएँ साझे में थी।
사람마다 두려워하는데 사도들로 인하여 기사와 표적이 많이 나타나니 믿는 사람이 다 함께 있어 모든 물건을 서로 공용하고 또 재산과 소지를 팔아 각 사람의 필요를 따라 나눠주고 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘쓰고 집에서 떡을 떼며 기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬미하며 또 온 백성에게 칭송을 받으며 주께서 구원받는 사람을 날마다 어떻게 했다고요?
वे अपनी अपनी संपत्ति और सामान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवश्यकता होती थी बांट दिया करते थे। वे प्रतिदिन एक मन होकर मंदिर में इकट्ठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिदाई से भोजन किया करते थे और परमेश्वर की स्तुति करते थे और सब लोग उनसे प्रसन्न थे और जो उद्धार पाते थे उनको प्रभु वह क्या करते थे?
날마다 사도들과 초대교회 성도들은 열심히 예수는 그리스도라 쉼없이 이와 같이 전파했던 것입니다.
प्रतिदिन उनमें मिला देता था। हर दिन प्रेरितों और प्रथम चर्च के संतों ने यह कहते हुए बिना आराम के प्रचार किया, यीशु ही मसीह है।
4장 1절로 보도록 하겠습니다. 4장 1절의 말씀 보시면 사도들이 백성에게 말할 때에 제사장들과 성전 맡은 자와 사두개인들이 이르러 백성을 가르치며 예수를 들어 죽은 자 가운데서 부활하는 도 전함을 싫어하여 저희를 잡으며 날이 이미 저물고로 이튿날까지 가두었으나 말씀을 들은 사람 중에 믿는 자가 많으며 남자의 수가 약 5천이나 되었더라 했습니다.
आइए हम अध्याय चार आयत एक पर जाए। अध्याय चार आयत एक में लिखा है, जब वे लोगों से यह कह रहे थे तो याजक और मंदिर के सरदार और सदूकी उन पर चढ़ाए, क्योंकि वे बहुत क्रोधित हुए कि वे लोगों को सिखाते थे और यीशु का उदाहरण दे देकर मरे हुओं के जी उठने का प्रचार करते थे। उन्होंने उन्हें पकड़कर दूसरे दिन तक हवालात में रखा क्योंकि संध्या हो गई थी, परंतु वचन के सुनने वालों में से बहुतों ने विश्वास किया और उनकी गिनती पांच हजार पुरुषों के लगभग हो गई।
이렇게 초대교회 성도들은 성령의 감동받음 입고 난 이후에 날마다 모이기를 힘쓰고 날마다 하나님 말씀 전파하기를 힘써서 예수님의 그 비유 말씀 가운데 달란트의 비유로 말하면 모두가 다 열 달란트 열매를 맺는 위치에 전부 서게 됐던 것입니다.
जैसा कि हम देख सकते हैं, पवित्र आत्मा से प्रेरित होने के बाद प्रथम चर्च के संतों ने हर दिन एक साथ इकट्ठे होने और परमेश्वर के वचन का प्रचार करने का हर संभव प्रयास किया और इस प्रकार अंत में प्रथम चर्च के सभी संत दस तोड़े उत्पन्न कर सके।
자, 이렇게 이제 복음이 예루살렘 전역에 계속 전파되고 보니까 그 당대 기득권층의 종교인들은 이렇게 하다가는 자기들의 어떤 종교가 무너질 것 같은 그런 느낌이 들었습니다.
जैसे जैसे पूरे यरूशलेम में सुसमाचार का प्रचार किया जाता रहा, धार्मिक नेताओं को लगने लगा कि उनका धर्म नष्ट हो जाएगा। आइए हम आयत तेरह की ओर बढ़े। अध्याय चार, आयत तेरह। जब उन्होंने पतरस और यूहन्ना का साहस देखा और यह जाना कि यह अनपढ़ और साधारण मनुष्य है, तो आश्चर्य किया।
13절로 넘어가겠습니다. 4장 13절. 저희가 베드로와 요한이 기탄 없이 말함을 보고 또 본래 형편없는 범인으로 알았다가 이상히 여기며 또 그 전에 예수와 함께 있던 줄도 알고 또 명랑한 사람들이 그들과 함께 서 있는 것을 보고 힐난할 말이 없는지 명하여 공회에 나가라 하고 서로 의논하여 가로되 이 사람들을 어찌할까?
फिर उनको पहचाना कि ये यीशु के साथ रहे हैं। उस मनुष्य को जो अच्छा हुआ था उनके साथ खड़े देखकर वे विरोध में कुछ न कह सके, परंतु उन्हें सभा के बाहर जाने की आज्ञा देकर वे आपस में विचार करने लगे, हम इन मनुष्यों के साथ क्या करें, क्योंकि यरूशलेम के सब रहने वालों पर प्रकट है कि इनके द्वारा एक प्रसिद्ध चिन्ह दिखाया गया है और हम इसका इनकार नहीं कर सकते, परंतु इसलिए कि यह बात लोगों में और अधिक फैल ना जाए, हम उन्हें धमकाए।
저희를 하여 유명한 표적 나타낸 것이 예루살렘에 사는 모든 사람에게 알려졌으니 우리로 부인할 수 없는지라. 이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하여 위협하고 합병하고 초대교회나 지금 이 시대나 똑같습니다.
उन्हें धमकी दी गई और निंदा की। अब भी ऐसा ही है।
하나님 진리를 방해하고 조작하는 이 일에 사도행전의 신약의 그 기록을 보면 오늘날 이 시대에도 왜 그들이 우리에 대해서 이런 말을 많이 이렇게 만들어내는가를 쉽게 이해할 수 있습니다.
प्रेरितों की पुस्तक में परमेश्वर के सत्य में बाधा डालने के बारे में अभिलेखों की जांच करके हम समझ सकते हैं कि वे इस युग में हमारे बारे में इतने झूठ क्यों बनाते हैं।
사도들은 복음만 전했습니다.
प्रेरितों ने केवल इस संदेश का प्रचार किया कि यीशु ही मसीह है और फिर भी विरोधियों को अपने धर्म के ढहने का खतरा था।
예수는 그리스도라는 이 소식을 전했을 뿐인데 그들은 그들의 어떤 종교가 무너질 위기에 놓이게 되니까 17절에 이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하여 이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자고 그들을 불러 경계하며 도무지 예수의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라 하니 베드로와 요한이 대답하여 가로되 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말씀 듣는 것보다 옳은가 판단하라.
वचन सत्रह, परंतु इसलिए कि यह बात लोगों में और अधिक फैल न जाए, हम उन्हें धमकाए कि वे इस नाम से फिर किसी मनुष्य से बातें न करें। तब उन्हें बुलाया और चेतावनी देकर यह कहा, यीशु के नाम से कुछ भी न बोलना और न सिखाना। परंतु पतरस और यूहन्ना ने उनको उत्तर दिया, तुम ही न्याय करो, क्या यह परमेश्वर के निकट भला है कि हम परमेश्वर की बात से बढ़कर तुम्हारी बात माने? क्योंकि यह तो हमसे हो नहीं सकता कि जो हमने देखा और सुना है वह ना कहे।
우리는 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다 하니 사람들이 백성 아니하여 저희를 어떻게 벌할 도리를 찾지 못하고 다시 위협하여 놓아주었으니 이는 모든 사람이 그 된 일을 보고 하나님께 영광을 돌림이르라 하였습니다.
तब उन्होंने उनको और धमकाकर छोड़ दिया, क्योंकि लोगों के कारण उन्हें दंड देने का कोई दाव नहीं मिला, इसलिए कि जो घटना हुई थी उसके कारण सब लोग परमेश्वर की बड़ाई करते थे। इस तरह प्रथम चर्च का सुसमाचार यरूशलेम से पूर्व के कई देशों में तेजी से फैल गया।
이렇게 해서 이제 초대교회 복음은 예루살렘에서 시작해서 폭발적으로 근동의 여러 나라에 신속하게 이렇게 전파되고 퍼져나기 시작했습니다.
इस प्रकार यहूदी धर्म, जो उस समय शासक वर्ग था, आश्चर्यचकित था।
이러니까 그 당대 그 기득권층에 있었던 유대교에서는 굉장히 참 놀랐지요.
उन्हें इस बात की चिंता थी कि कहीं सभी लोग यीशु पर विश्वास न करने लगे।
이러다가 이제 전부 다 예수 믿는 그런 신앙으로 다 바뀌게 될 것 같고 자기의 종교는 무너질 것 같으니까 회유도 해보기도 하고 위협도 해보기도 하고 옥에 가두기도 해보고 여러 가지 많은 어떤 방법을 다 동원합니다.
अपने धर्म के पतन के डर से उन्होंने लोगों को फुसलाया, धमकी दी और यहाँ तक कि कारावास का प्रयास भी किया। वे तरह तरह के तरीके अपनाते थे।
그리고 사도행전 24장에는 보면 이단이라는 어떤 오명을 씌워보기도 합니다.
प्रेरितों अध्याय 24 में उन्होंने लोगों को उसमें शामिल होने से रोकने के लिए प्रथम चर्च को पंत के रूप में कलंकित किया।
그래야 사람들이 거기 안 갈 거니까. 이런 이제 여러 가지 방법을 동원하지만 성령의 그 힘은 사람의 어떤 완력으로 결코 막아낼 수 없습니다.
विभिन्न तरीकों को अपनाने के बावजूद पवित्र आत्मा की सामर्थ्य को मानवीय शक्ति द्वारा कभी नहीं रोका जा सकता है।
성령의 힘은 더 널리, 더 빠른 속도로 예루살렘에서부터 시작해서 주변에 있는 나라들까지 다 전파가 되고 급기야는 로마까지 또 그리스까지 먼 유럽까지도 이 복음이 전파되는 이런 놀라운 역사를 우리가 성경에서 확인해 볼 수가 있겠습니다.
पवित्र आत्मा की सामर्थ्य ने सुसमाचार को अधिक व्यापक रूप से और तेजी से आसपास के देशों में फैलने में सक्षम बनाया और आखिरकार रोम, यूनान और यहाँ तक कि दूर यूरोप तक सुसमाचार का प्रचार किया गया।
지금은 이제 초대교회 성령의 힘보다도 7배나 더 강렬한 빛을 비추실 것이다 하고 했습니다.
परमेश्वर अब प्रथम चर्च की तुलना में सात गुना अधिक तेज प्रकाश चमकाएँगे।
그 당시는 아시아 일부 지역과 유럽 일부 지역에 복음이 들어갔습니다만 지금은 뭐 오세아니아 대륙 어디든지 들어가지 않은 곳이 없지 않습니까?
उस समय सुसमाचार केवल एशिया और यूरोप में कुछ हिस्सों तक पहुँचा, लेकिन अब क्या कोई ऐसा महाद्वीप है जहाँ सुसमाचार का प्रचार नहीं किया गया है?
저 멀리 북쪽 알래스카에서부터 시작해서 북쪽에 있는 우수아이 도시까지 하나님께서는 길을 다 열어주셨습니다.
उत्तर में अलास्का से लेकर दक्षिण में उशुआया शहर तक परमेश्वर ने सुसमाचार के लिए मार्ग खोल दिया है।
오늘 우리에게 늦은 비 성령을 허락하신다면 성령 받은 그 내용을 가지고 다섯 달란트를 받았던 두 달란트를 받았던 한 달란트를 이걸 가지고 내가 과연 뭘 해낼 수 있을까 이렇게 두려워하지 마시고 하나님께서 하라고 하신 것은 우리는 가서 하면 됩니다.
आज यदि हमने पिछली वर्षा का पवित्र आत्मा प्राप्त किया है तो हमें इसके साथ अपने मिशन को पूरा करना चाहिए। चाहे हमने पांच तोड़ो, दो तोड़ो या एक तोड़ा प्राप्त किया हो, हमें यह सोचकर डरना नहीं चाहिए मैं इससे क्या प्राप्त कर सकता हूं। हमें बस जाना चाहिए और वही करना चाहिए जो परमेश्वर ने हमें करने के लिए कहा है।
요나가 어땠죠?
योना ने कैसे प्रतिक्रिया दी? जब परमेश्वर ने उसे निन्वे जाने और परमेश्वर के वचन का प्रचार करने के लिए कहा तो वो डर गया और भाग गया।
니느웨 성에 가서 하나님의 말씀을 전파하라고 했을 때 두려운 마음이 앞서서 도망가는 길을 선택을 했습니다.
वह परमेश्वर के वचन का पालन करने के बजाय तरशीश को भाग गया।
하나님의 말씀을 비집해두고 다시스라는 곳으로 달아나려고 했습니다. 근데 하나님께서 큰 물고기를 준비하시고 그 요나를 집어삼키기 위해서 결국 니느웨에 가서 전파할 수 있도록 그렇게 인도하지 않았습니까?
लेकिन क्या परमेश्वर ने योना को निगलने के लिए एक बड़ी मछली तैयार नहीं की और इस तरह परमेश्वर के वचन का प्रचार करने के लिए निन्वे में उसकी अगुवाई नहीं की? ऐसा नहीं था कि योना वाक्यपटु था या उसके पास कोई विशेष कौशल था।
요나가 거기에서 뭐 언변이 유창하거나 다른 사람보다도 특별한 기교가 있었던 것이 아닙니다.
उसने परमेश्वर के वचन प्रचार करो कि आज्ञाकारिता में प्रचार किया, लेकिन एक लाख बीस हजार निन्वे के लोगों का पश्चाताप की ओर मार्गदर्शन किया गया।
전하라 하신 말씀 그대로만 전했는데 니느웨 성 12만 명의 사람들이 다 회개하는 정말 참 놀라운 역사가 일어났습니다.
यह घटना योना की कल्पना से परे थी।
요나로서는 상상도 할 수 없는 그런 일들이었습니다. 이처럼 하나님께서 뭔가를 하라고 하실 때는
उसी तरह जब परमेश्वर हमें कुछ करने की आज्ञा देते हैं तो हमें वह करना चाहिए।
해야 됩니다.
यदि हम ऐसा करते हैं तो हम चमत्कार देखेंगे।
하면 그 앞에 기적을 볼 수가 있습니다.
아프리카 사람들은 신발을 하나도 신지 않고 살고 그런 사람들에게 어떻게 신발을 팔까?
अफ्रीका में लोग बिना जूते पहने रहने के आदी है। मैं उन्हें जूते कैसे बेच सकता हूँ?
이건 불가능한 것입니다.
यह असंभव है।
이렇게 생각지 말라는 것입니다.
हमें ऐसा नकारात्मक विचार नहीं रखना चाहिए। इसके बजाय हमें सोचना चाहिए, क्योंकि वे जूते नहीं पहनते हैं, इसलिए यह एक नीला सागर है।
신발을 안 신었으니까 얼마든지 신발을 신을 수 있는 기회가 더 많은 블루 오션이다 말이죠. 예, 오늘 저와 여러분도 하나님께로부터 늦은 비 성령의 충만한 놀라운 축복을 모두가 받았습니다.
आज हमने पिछली वर्षा के पवित्र आत्मा की प्रचुर आशीष प्राप्त की है।
의심의 눈, 장애물의 눈으로 바라보지 마시고 길을 보는 믿음의 눈을 가지고 이 일을 하나님 하신 일을 우리 하나님이십니다.
संदेह की आंखों से बाधाओं को न देखिए, बल्कि विश्वास की आंखों से मार्ग को देखिए। हमारे परमेश्वर ने हमें यह कार्य करने की आज्ञा दी है। योना से परमेश्वर ने कहा, निन्वे में जाओ और संदेश का प्रचार करो।
요나에게는 니느웨에 가서 전하고 오라. 우리에게는 사마리아 땅끝까지 모든 족속들에게 다 전하고 오라.
हमसे परमेश्वर ने कहा, जाओ और सब जातियों को सुसमाचार का प्रचार करो। यदि हमने परमेश्वर का मिशन प्राप्त किया है तो हमें जाकर प्रचार करना चाहिए।
그렇게 하나님의 사명을 받았으니 가서 전하고 오라. 나의 말재주, 매너 이런 것은 그다지 크게 중요하지도 않습니다.
हमारी अपनी वाक्यपटुता या शिष्टाचार बहुत महत्वपूर्ण नहीं है।
하나님의 그 영광을 사마리아 땅끝까지 널리 널리 전파하시고 또 하나님의 놀라운 그 기적을 모두가 또 영접할 수 있는 복된 한 해가 꼭 되기를 바라겠습니다.
मुझे आशा है कि इस वर्ष परमेश्वर की महिमा सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक फैलेगी, ताकि सभी परमेश्वर के चमत्कारों को देख सके। पवित्र आत्मा को छिपाना नहीं चाहिए।
예, 성령은 감춰놓으면 안 됩니다.
यह आशा करते हुए कि आप और मैं परमेश्वर की सामर्थ्य का अनुभव करेंगे और अपने जीवन में उनके कार्य को महसूस करेंगे, मैं उपदेश को समाप्त करना चाहूंगा।
하나님의 그 능력을 체험할 수 있고 역사하심을 느낄 수 있는 여러분과 제가 꼭 되시기를 부탁드리면서 말씀 이것으로 마칩니다.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
감사합니다.